नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
कनाडा की बॉर्डर सर्विस एजेंसी सीबीसीए ने 700 भारतीय स्टूडेंट्स के लिए डिपोर्टेशन यानी देश से निकाले जाने का लेटर जारी कर दिया है। सीबीसीए के मुताबिक इन स्टूडेंट्स के पास जाली एडिशन लेटर्स है, जिसके जरिए इन्होंने कई यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिया। द कैनेडियन प्रेस के मुताबिक कनाडा में पीएम जस्टिन ट्रूडो की सरकार ने छात्रों को वापस भारत भेजने का फैसला किया है। वहीं डिपोर्ट किए जाने के डर से ये स्टूडेंट देश भर में प्रदर्शन कर रहे हैं। स्टूडेंट्स का आरोप है कि वो जिन एजेंट्स के जरिए कनाडा आए थे उन्होंने धोखाधड़ी की है। ये एजेंट्स पहले पैसे ले लेते हैं और फिर छात्रों को जाली डॉक्यूमेंट देते हैं। इसके बाद वो यूनिवर्सिटी में सीट फुल होने का बहाना करके स्टूडेंट्स को दूसरी यूनिवर्सिटी में एडमिशन दिलाते हैं। डिग्री पूरी करने के बाद कई छात्र जब नागरिकता के लिए अप्लाई करते हैं तो उन्हें पता चलता है कि उनके दस्तावेज गलत हैं। कनाडाई सरकार की घोषणा में भारत के करीब 700 स्टूडेंट सीबीसीए के हेडक्वार्टर के बाहर और मिसीसागा एयरपोर्ट के पास धरने पर बैठे हैं। इनमें से ज्यादातर स्टूडेंट पंजाब प्रांत के हैं। इसमें पंजाब के एनआरआई मामलों में मंत्री कुलदीप सिंह धालीवाल ने विदेश मंत्री एस जयशंकर के मामले में हस्तक्षेप की मांग की है। उन्होंने कहा कि इन स्टूडेंट्स को धोखा दिया जा रहा है। उन्होंने बाहर जाकर पढ़ाई करने के लिए लाखों रुपए खर्च किए हैं। कई लोगों ने अपना घर तक गिरवी रखा है। हम भारतीय विदेश मंत्री से मुलाकात कर पूरे मामले को भारत सरकार के संज्ञान में लाना चाहते हैं ताकि स्टूडेंट्स का भविष्य खतरे में न पड़े।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।